कैसे हो आप सब, I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो में आज की ये वीडियो बहुत important वीडियो है अगर आप crypto में invest करते हो crypto में आप invest कर रखा है आपने और कहीं न कहीं बहुत से भी बहुत ज़्यदा जरूरी है और आज हम बात करेंगे यहाँ पे क्रिप्टो मार्किट के अंदर पिछले कुछ टाइम से हम देख रहे हैं कहते हैं ना एक सिलसिला ऐसा शुरू हो चुका है जो रुकने का नाम नहीं ले रहा है और उसको रुकना चाहिए क्योंकि अगर कुछ ऐसा हो रहा है मार्किट के अंदर जिससे बहुत सारे क्रिप्टो इंवेस्टर्स इंपेक्ट हो सकते हैं तो उस बारे में बात करना जरूरी है क्योंकि बहुत सारे लोग crypto में invest कर रख है बहुत सारे लोगों को hope है crypto से अच्छा return मिलेगा और bull run में अच्छा return मिलता भी है ये हम देख चुके हैं already तो सभी चीजों का एक time fix है market के अंदर bear run भी अपने time पे आता है bull run भी अपने time पे आता है लेकिन कुछ चीजें ऐसी हो रही है जो बिल्कुल नहीं होनी चीए मैं बात कर रहा हूँ stable coins की जी हाँ stable coin अभी recently नया साल जैसी start हुआ Cardano ने अपना एक stable coin announce किया था कब 2022 के अंदर और January में इसको launch किया गया DZ stable coin भी आप इसको बोल सकते हैं और DZ मार्किट के अंदर जो भी अगर कोई project अपना stable coin लेके आ रहा है ना वो एक बार तो DPEG हो ही रहा है एक बार DZ भी हो चुका है अभी हमने कल ही आपके साथ बात किया था कि DZ जो है सीधा 10 रुपीस के level हिट करके आया सीधा फिर से अपने peg पे आ गया 81 के अब stable coin का मतलब क्या होता है सबसे पहली चीज stable coin को stable coin कहते क्यों है stable coin को stable coin इसलिए कहते है कि उसका जो price है वो stable रहता है न अप न डाउन stable coin सिर्फ 1 डॉलर जितना होना चाहिए उतना ही रहेगा अगर वो डग मगाएगा तो उस coin के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है जिससे वो linked है आपने देखा Luna वाला case UST और Luna का connection दा तो UST में थोड़ी हल चल होई तो क्या कुछ हो गया Luna का हाल और उसी चीज को ध्यान में रखते हुए बहुत सारे जो stable coin है बड़े-बड़े USDT भी टी पैग हुआ जब Luna का हमने crisis देखा उसके बाद USDT जो एक बड़ा stable coin है टोप का वो भी अपने पैग से गिरा नीचे इसके अलावा USDT जो नया stable coin आया Tron ecosystem का वो भी नीचे धराम हुआ वो तो कितनी बार हो चुका है Justin Sun जो founder है Tron के वो इतनी बार कह चुके कि इस stable coin को कुछ भी नहीं होगा लेकिन founder उस team का कहना कुछ और होता है लेकिन जो हमको charts पर दिखता है वो कुछ और होता है और इसलिए आज हम बात कर रहे हैं इस crisis के बारे में इस crisis को रोकना बहुत ज़रूरी है ये stable coin कहीं न गई 2022 से जो picture हमको दिखा रहे है वो अच्छी नहीं है और DZ ने भी वही सिलसिला मलब शुरुवात कर दी डुपकी लगा गए उपर आ जरूर गया लेकिन डुपकी लग ही क्यों रही है ये अपने pack से dpag क्यों हो रहे है stable coin ये एक सबसे बड़ा question है market के अंदर क्या पहले भी stable coin dpag हुआ गरते थे तो पहले इतना ऐसा कोई case हमको देखने को नहीं मिला ठीक है कि बार-बार ऐसे coins dpag होने लग जाए लेकिन 2022 से ये ऐसा issue क्यों आ रहा है stable coins के अंदर और अगर इस issue को जो भी issue है जो भी reason है dpag होने का जो भी जिस वज़ा से भी हो रहा है है ना अगर इन सब चीजों को नहीं रोका गया तो definitely market के लिए तो भी अच्छा होंगे नी और उस coin के लिए तो विल्कुल भी अच्छा नी होंगे जिस से वो linked है क्योंकि अब कही न कहीं जो luna वाला case हमने देखा है उसको ध्यान में रखना बहुत जरूरी है अगर आप luna को भूल गए कि luna गिरी थी तो सिर्फ और सिर्फ एक USTC की वज़ा से luna अपने आप से नहीं गिरी उसको गिराया कि उसके stable coin नहीं गिरा दिया लेकिन अगर डीपेग हो रहा है कारडैनो का यह stable coin तो कारडैनो के लिए भी खत्रेगी घंटी है USDD, Tron के लिए खत्रेगी घंटी है जो TRX coin है उसके लिए खत्रेगी घंटी है और बाकी जितने भी projects के खुद के stable coins हैं हमने बहुत सारे stable coins देखे हैं जो अच्छे खासे डीपेग हुए है कोई भी ऐसा stable coin बचा नहीं है जो डीपेग ना हुआ हो जो बिल्कुल ऐसा खरा stable coin हो जो बिल्कुल टस से मस नहीं हुआ सभी अपने डीपेग हुए है और ये डीपेग वाला सिलसिला रुकना पड़ेगा रोकना पड़ेगा तभी market में चीज़ें अच्छी होंगी अगर नहीं रुके तो चीज़ें बद से बत्तर भी हो सकती है मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ मैं ये नहीं कहा रहा कि market crash होने वाला है नहीं लेकिन ये चीज़ें ठीक नहीं है और जो चीज़ ठीक नहीं है उसके बारे में बात करना भी ज़रूरी है है ना तो stable coin का काम होता है stable रहे अपने price के उपर और अगर इनके जो teams है जिनके एक stable coins है अगर deep egg हो रहे हैं जस्टिन सन बहुत बड़ी-बड़ी बाते करते हैं यमारे पास ये है इतना पैसा है इतना fund है इसके लिए इसका collateral ratio बहुत सारी चीज़ें जब USDT launch होने से पहले बहुत सारे दावे किये लेकिन हुआ क्या USDT दो कितनी बार deep egg हो गया कितनी बार deep egg हुआ है है ना भले ही 0.99 पे जाए 0.98 पे जाए deep egg deep egg होता है और deep egg होना नहीं चाहिए यही एक सबसे बड़ा question है इस market के अंदर ठीक है तो I hope ये चीज़ें जल्दी से जल्दी solve होंगी stable coins को लेके और market अपने रंग में चलता रहेगा market अपने रंग में चलता रहेगा ठीक है मैं ये नहीं कहा रहा market crash हो जाएगा लेकिन उन projects के लिए उन coins के अच्छा नहीं है जिनके deep egg हो रहे है तो market तो अपने time से चलेगा अपनी cycle चलाता रहेगा market bitcoin जब उसकी cycle beer run की चलेगी तो beer run perform करेगा और जब bull run की cycle चलेगी तो bull run भी आएगा ठीक है लेकिन जो चीजें impact कर सकती है उन coins को उन holders को जिन लोगों ने उन coins को खरीदा है और उनके खुद के ही stable coin deep egg हो रहे हैं तो फिर problem वाली बात हो सकती है आगे जाके तो थोड़ा इन चीजों को दूर करना आप जरूरी है तो आगे इनके उपर जो भी update रहेंगे stable coins के उपर हम आपके साथ share करते रहेंगे बाकि आपके क्या views है इस issue के उपर stable coins के उपर बहुत important है ठीक है आप जरूर अपने view comment box में रखिएगा ठीक है और आगे जो update रहेंगे आपको मिलते रहेंगे वीडियो पसंद आया like, share, comment कीजेगा कोई question को इस सवाला पूछ सकते हैं और मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए bye bye, take care